Welcome back नाजरीन। जैसा कि वक्फे से पहले हम अपनी मेहमान से क्वेश्चन कर रहे थे और हमारा जो एक चल रहा था एक गुफ्त शुनीद, और माशाल्लाह हम सब उस चीज़ से मुस्तफ़ीद हो रहे थे अपनी इस, इस इंटरनेशनल लेवल के ऊपर हमारी स्पोर्ट्स की ये यंगेस्ट हमारी मेहमान। आइए चलते हैं और हम अपने प्रोग्राम को वहीं से दोबारा कंटिन्यू करते हैं। जी, आपसे बात हो रही थी और मैंने आपके पास एक क्वेश्चन छोड़ा था रिगार्डिंग जिस तरह से आजकल का दौर है सेल्फी का, तो कहीं भी जाते हैं तो अगर कोई भी स्टार हमें मिल जाए तो हम कहते हैं जी एक सेल्फी हो जाए, तो वो बाज़ औक़ात तो बंदा इरिटेट हो जाता है, बाज़ औक़ात सेल्फी खिंचवा लेता है, लेकिन क्या करें कि जो हमारे अपने हमें देखने वाले, हमारे चाहने वाले, उनको बंदा रिफ्यूज़ भी तो नहीं कर सकता। कैसा फील होता है वो ज़रा बताइए, ऐसे कोई एक्सपीरियंस जो आपके साथ हुए?
आ, जब हम लोग इवेंट्स वगैरह में होते हैं, नॉर्मल लाइफ में तो बहुत सारे लोग नहीं जानते क्योंकि आ, मेरा गेम जो है वो टाइक्वांडो है, तो इतने ज़्यादा नोन लोग नहीं हैं ना मैं इतना सोशल मीडिया पे हूँ कि मुझे बहुत ज़्यादा लोग जाने, और क्या नाम अवाम तो बहुत ही ज़्यादा है ना हमारे मुल्क की। तो जो मेरे मतलब इवेंट्स वगैरह में होते हैं, जब वो लेने आते हैं तो एक प्राउड फील होता है कि एक वक्त था कि मैं भी किसी के पास सेल्फी लेने जाती थी।
बिल्कुल सही है,
और मुझे एक मतलब मैं किसी, मेरी एक सीनियर थी, उन्होंने बोला था कि मैंने उनको बोला था कि आप, मुझे लगता था कि आप बहुत मतलब बहुत एटीट्यूड वाली होंगी, मगर आप तो बहुत अच्छी हैं। तो उन्होंने बोला था जब आप स्टार बन जाते हो ना तो आपको झुक जाना चाहिए।
झुक जाना चाहिए, बहुत अच्छा मैसेज है।
तो तो अब अब अगर मेरे पास मतलब मैं टोटली सपोर्ट भी करती हूँ, कोई जूनियर हो सीनियर हो, मैं हर किसी को इक्वल रखती हूँ। ऐसा नहीं होता कि मैं सीनियर हूँ तो मैं बहुत ज़्यादा बहुत बड़ी प्लेयर हो गई, ऐसा कोई भी नहीं है। मैं हर किसी को इक्वालिटी पे रखती हूँ। अगर कोई मेरे पास सेल्फी लेने आए, अगर कोई मेरे पास पिक्चर लेने जाए, ये तो मेरे लिए ऑनर है, ये उससे ज़्यादा मेरे लिए ऑनर है कि उसने मुझे इस लायक समझा है।
यही मैं जानना चाह रहा था आपसे, क्योंकि हमारे बहुत सारे लोग कुछ ऐसे होते हैं जो जैसे ही अपनी बुलंदियों के ऊपर पहुंचते चले जाते हैं तो एक प्राउड जो है उनके अंदर आता चला जाता है और वो सेल्फी किसी के साथ लेना जो है वो पसंद नहीं करते। माशाल्लाह बहुत खुशी हुई क्योंकि हम आपसे ये सुन के कि हम उन्हीं की वजह से तो आज इस जगह पे हैं, अगर हमें उनकी सपोर्ट ना होती तो हम यहाँ कैसे होते।
जी जी।
डेफिनेटली उनकी सपोर्ट हमारे साथ है। हमारी जो यंग जनरेशन है उसके लिए आप क्या कहना चाहेंगी अपनी इस फील्ड के हवाले से?
मैं मैं सिर्फ यही कहना चाहूँगी कि घर में जो वीडियोस वीडियो गेम्स वगैरह हो रहे हैं और मतलब पेरेंट्स खुद ही मोबाइल दे रहे हैं ना, मेरे मतलब मेरे छोटे भाई है, अभी वो सेकंड ईयर में, उसको अभी तक घर वालों ने मोबाइल नहीं दिया। वो कहते हैं कि नहीं तुम एक्टिविटी बाहर की करो, बाहर जाओ, बाहर जाके खेलो, फुटबॉल खेलो। हम लोग को भी ऐसी था, मतलब सेकंड ईयर से पहले तो हमारे घर में रिवाज ही नहीं है कि हम लोग को मोबाइल भी दिया जाए।
हेल्दी हेल्दी रहने के लिए वो कहते थे बाहर जाके गेम खेलो, एक्टिविटी ज़रूरी है ना।
हेल्दी एक्टिविटी ज़रूरी है,
मतलब मगर मेरे जो ननियाल और ददियाल में छोटे छोटे बच्चे हैं वो लैपटॉप लेकर पड़े हुए हैं। लाइक मेरी बहन बहन जो है मेरी सबसे बड़ी बहन जो है उसके बच्चे भी जो है उनके हाथ में मोबाइल, बस उनको चाहिए मोबाइल मोबाइल मोबाइल। तो मैं ये कहूंगी कि आप लोग जो हैं वो बाहर जाएं, मोबाइल वगैरह से निकलें और गैजेट से निकलें और आउटडोर गेम ज्यादा करें,
आउटडोर गेम्स की तरफ आ जाएं। बिल्कुल आउटडोर गेम्स की तरफ आ जाएं।
बस
और ये जो इंडोर गेम और वीडियो गेम, इससे जो है किसी तरीके से हमारी जान जो है वो छूट सके और ताकि हम
कम कर दें। उससे आई साइट भी वीक हो रही है, आपका वेट भी गेन हो रहा है, फिटनेस में भी है।
डिफरेंट किस्म के प्रॉब्लम, बीमारियों का हम शिकार हो रहे हैं।
जी।
बिल्कुल सही कहा आपने। आपकी जो स्केड्यूल है, जिस तरह से अपनी अपनी स्टडी को टाइम देना, अपनी गेम को टाइम देना, अपने क्लब को टाइम देना, तो आप कितनी बजे उठती हैं, कितनी बजे सोती हैं, किस वक्त स्टडी करती हैं, आपका जो डाइट है वो क्या आपका चल रहा होता है, डाइट प्लान जो है वो भी थोड़ा
अभी भी अभी अभी भी लाइक अभी मेरे कोई नेशनल नहीं है, मुझे मतलब नेशनल कैंप में बुलाया हुआ है, मगर कुछ इश्यूज की वजह से मैं नहीं गई भी अभी। मगर मैं अभी भी पाँच बजे उठती हूँ, नमाज वगैरह पढ़ के ट्रेनिंग करती हूँ, फिर दिन में अपना काम शाम थोड़े से काम कर लेना, पढ़ लेना, फिर मेरी ऑनलाइन क्लासेस होती है। यूनिवर्सिटी होती थी तो मैं, क्या नाम, मेरी यूनिवर्सिटी होती थी तो मैं वहाँ से पाँच छः बजे तक फ्री होती थी, मगर अभी मेरी यूनिवर्सिटी नहीं है तो पाँच छः बजे तक मेरी ऑनलाइन क्लासेस होती है। फिर मैं जाती हूँ वापस क्लब ट्रेनिंग करने, और फिर मैं वहाँ से आती हूँ आठ बजे, फिर खाना वगैरह खाती हूँ।
बिल्कुल ठीक है,
और मैक्सिमम क्योंकि कराची है, जिंदा लोगों का शहर है, तो ग्यारह बजे तक, ग्यारह बजे से मतलब साढ़े ग्यारह मैक्सिमम होता है, फिर मैं सो जाती हूँ रात में।
that's well done. ये है एक ब्यूटीफुल मैसेज आपकी तरफ से हमारे नाजरीन के लिए, हमारी यंग जनरेशन के लिए, जो आपने दिया है अपनी ज़बानी कि जी सुबह पाँच बजे उठना, सुबह के टाइम उठना और उसके बाद रात को जल्दी सोना।
जी,
असल में ये एक मैसेज है हमारी यंग जनरेशन के लिए, ताकि जब वो टाइम पे सोएंगे तो टाइम पे उठेंगे ना।
क्योंकि रात बनाई सोने के लिए गई है।
रात बनाई सोने के लिए गई।
मैं आज अभी तक ऐसा नहीं हुआ कि मुश्किल में अगर कोई वेडिंग वगैरह में चली गई तो एक बजे वगैरह हो गया, उसमें भी मैं मामा को कहती हूँ कि बस मुझे नींद आ रही है, नींद आ रही है। बहुत कम होता है कि मैं रात में जागी हूँ। आज तक मैं बहुत ही एक दो दिन, एक हफ्ते, मतलब बहुत लाइफ में बहुत कम डेज हैं जिसमें मैं रात में जागी होंगी।
ये भी एक सेहत का एक राज है और हमारी हर स्पोर्ट्स की हर फील्ड के अंदर ये बहुत ज़रूरी है।
जी।
आपको ताइक्वांडो के अंदर जो है क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है अपनी इस फील्ड के लिहाज से, अपनी इस गेम के लिहाज से, क्या किस तरह की प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है, या इस हवाले से कि पाकिस्तान के अंदर जो इसका एक रेशो चल रहा है उस लिहाज से आप इस गेम को कहाँ पर देख रही हैं?
आ, पाकिस्तान के हिसाब से रेशियो जो चल रहा है, मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है कि मतलब
सेल्फ डिफेंस तो है, सेल्फ डिफेंस अपने लिहाज से हर पेरेंट्स चाहता है कि उसके बच्चे जो है सेल्फ डिफेंस की तरफ आए।
जी। सेल्फ डिफेंस से पहले अगर आप एक स्पोर्ट पर्सन हो ना, अगर मैं आपको एक मैं एक मिसाल हूँ लोगों के लिए कि एक स्पोर्ट पर्सन को आप खड़ा कर दें और एक आप नॉर्मल लड़की को खड़ा कर दें, I am talking about the females only, आप उनके सेल्फ कॉन्फिडेंस में आप लेवल आप चेक करेंगे ना, आपको पता चल जाएगा कि बहुत फर्क है लेवल में।
ji sure,
मैं अभी यूनिवर्सिटी में जब मैं गई हूँ, मैं यूनिवर्सिटी में मतलब यूनिवर्सिटी में मैं कितने साल की होंगी, सत्रह साल की होंगी, तो मैं उस वक्त गई हूँ ना, तो बहुत सारी जो लड़कियां थी ना, जो न्यू न्यू लाइफ स्टार्ट कर रही थी, न्यू न्यू चीजें उनको उनको क्या नाम है वो आगे देख रही थी मैं, और मैं उनको मतलब लिटरली I was feeling के कैसे, क्यों, मतलब इतना ज्यादा क्यों है ये ऐसी, मैं मुझ में बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस है उनसे, कॉन्फिडेंस लेवल बहुत कम था, इंटरेक्ट इंटरेक्शन कम था, मतलब मुझसे कोई अगर आके बात भी करे तो मैं उसको प्रॉपरली जवाब दे सकती हूँ, रिस्पॉन्स कर सकती हूँ, जवाब दे सकती हूँ, वो नहीं दे सकती थी।
स्पोर्ट्स बिल्कुल सही है, उनका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत कम था, रिस्पॉन्स कर रही थी, रिप्लाई हो रहा था। यानी कि गेम जो है एक ऐसी चीज़ है जो कि स्पोर्ट्स वॉमेन को, स्पोर्ट्स गर्ल को, स्पोर्ट्स बॉयज़ को एक कॉन्फिडेंस लेवल उसका इंक्रीज करता है और कॉन्फिडेंस लेवल उसका बढ़ता है इस गेम से, और उसके अपनी सेहत के लिए भी उसके लिए बहुत नेसेसरी हो जाता है।
हम्म हम्म
और इस फील्ड के अंदर जो ताइक्वांडो की फील्ड है, मैं ये पूछना चाहता हूँ पाकिस्तान के अंदर आप उसको किस लेवल पे देखती हैं और
पाकिस्तान, मैं बता तो रही हूँ कि ग्राउंड लेवल से मतलब स्काई लेवल तक ले गए हैं जो हमारे सर जो हैं, सर वसीम जो हैं, और अभी जो है आ,
कंपैरेटिवली अदर गेम्स, मेरा मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है कंपैरेटिवली अदर गेम्स, जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी गेम्स है, फुटबॉल है, क्रिकेट है, ठीक है, बाकी है, उस उस
वो अभी आप आपको मैं एक एग्जाम्पल देना चाहूंगी, मतलब एग्जाम्पल नहीं है, मतलब वो आप खुद अप्लाई करेगा। पाकिस्तान में एक छोटा बच्चा भी है ना, अब वो टाइकोंडो के नाम को जानता है,
बिल्कुल सही है,
ठीक है। अब वो जूडो कराटे को बहुत कम जानते हैं, जूडो कराटे तो एक हमारे बाबा अजदाद जो थे उनकी वजह से जूडो कराटे को जानता है, वरना जो है टाइकोंडो को हर बच्चा जानता है। लेवल जो है बहुत हाई हो गया है हमारे इंटरनेशनल, हमारा माशाल्लाह से एक प्लेयर है Haroon Tareen, he is he is like my brother. और अभी दो लोग जो हैं इस साल मुझ पे दो लोगों ने बहुत मेहनत की है, एक सर उमर उमर सईद, उन्होंने मुझ पे इतनी मतलब उन्होंने मुझे हर तरीके का सपोर्ट किया, उन्होंने मुझे क्लब में ट्रेनिंग करवाई, अपने क्लब में ट्रेनिंग करने दी, और मुझे फाइनेंशियल कोई इशू था उन्होंने पूरा किया, उन्होंने इवेंट मुझे इवेंट में बाहर इंटरनेशनल भेजा, और अभी भी उन्होंने मतलब टोटल अभी तक वो मुझे सपोर्ट करे।
माशा
और जो दूसरा जो था वो है हारून, उसने मुझे मतलब he is just a player, just a player in a sense, वो पाकिस्तान का मैं कहती हूँ अभी बेस्ट प्लेयर है, नंबर वन है, जो अभी इंशाल्लाह हमें इंटरनेशनल लेवल पे वो गोल्ड दे चुका है साउथ एशियन गेम में।
गुड,
और अभी जो हमारा ओलंपिक है ना, इंशाल्लाह वो हमारा ओलंपिक में गोल्ड होगा।
इंशाल्लाह
गोल्ड नहीं तो वो मेडल जरूर होगा। आ, मुझ, मुझे मेरा ऐसी फीलिंग्स है कि वो गोल्ड होगा।
गोल्ड होगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह। हमारी बेस्ट विशेस आपके साथ हैं उस हवाले से।
और फीमेल में और फीमेल में मैं कहूंगी कि पाकिस्तान की जो बेस्ट प्लेयर है वो मेरी सिस्टर है।
अच्छा माशाल्लाह,
मैं मतलब मैं अपना नाम भी ले सकती हूँ, मगर why should I lie, मुझे क्यों झूठ बोलना चाहिए? मेरी बहन सबसे फर्स्ट नंबर पे है, क्योंकि उससे ज्यादा कोई डिजर्व नहीं करता है। वो बहुत ज्यादा ट्रेनिंग भी करती है और माशाल्लाह वो बहुत अच्छी प्लेयर है।
that's great,
पाकिस्तान की जो नंबर वन प्लेयर है वो है।
माशाल्लाह, गुड। मुझे ये बताइएगा कि फीमेल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से उनके लिए, उनकी फिटनेस के लिए उनको क्या करना चाहिए? कोई टिप्स आप देना चाहेंगे फीमेल्स के लिए?
मैं मतलब अपना डाइट कंट्रोल करना चाहिए, सबसे पहले अपना डाइट कंट्रोल करना चाहिए। कोल्ड ड्रिंक्स, जंक फूड, मैं कोल्ड ड्रिंक नहीं पीती, ठीक है।
जी जी, जंक फूड्स हो गई सर, गुड।
मैं मतलब पहले लोग कहते हैं कि रोटी में ना आ, जान होती है, मगर मैंने जब न्यूट्रिशन से कंसल्ट किया, उन्होंने कहा कि हम जो रोटी खाते हैं ना शहरी लोग, उसमें जान नहीं होती। आ, जो रेड आटा होता है, गंदम होता है, उसमें जान होती है। तो मैं आ, रोटी जो है वो नॉर्मल आटे की नहीं खाती, पंज आ, पंज आटा, पांच लोग, पांच चक्कियों का आटा होता है, उससे वो वाले आटे की मैं रोटी खाती हूँ।
अच्छा अच्छा, गुड।
और बहुत कम मैं ऑयल यूज करती हूँ। मतलब मेरा डाइट तो बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट है ना। तो मैं यही कहूंगी कि फीमेल्स को मैं यही कहना चाहूंगी कि वो मतलब अगर वो ज्यादा नहीं कर सकती तो वो वॉकिंग करें, रनिंग नहीं कर सकती क्योंकि हमारी लड़कियां बहुत नाजुक है।
हम्म हम्म हम्म, जी।
मैं बिल्कुल नाजुक नहीं हूँ, अल्लाह का शुक्र है मैं बिल्कुल नाजुक नहीं हूँ, वो बहुत नाजुक है।
नहीं माशाल्लाह, आप तो शाइनिंग स्टार हैं,
तो मैं कहूंगी वॉकिंग करें, अपनी हेल्थ का ख्याल रखें, क्योंकि आपको आगे फैमिली चलानी है।
बिल्कुल सही।
आप एजुकेशन एजु, एजुकेट करें अपनी फीमेल को। आप, अगर आप एक मेल को एजुकेट करते हैं तो सिर्फ आप एक मेल को एजुकेट करते हैं, अगर आप एक फीमेल को एजुकेट करते हैं तो आप पूरे खानदान को आप एजुकेट करते हैं।
तो पूरी फैमिली को सपोर्ट कर रहे हो, बिल्कुल सही बात है, पूरी फैमिली एजुकेट हो रही होती है, ये बात आपकी बिल्कुल सही है। जो फीमेल्स इस ताइक्वांडो की फील्ड में आना चाहें तो उनको क्या मैसेज देंगी, उनके लिए क्या होना चाहिए?
आ, मैं आना चाहिए, मैं ये कहूंगी कि आना चाहिए के लिए मैं ये कह सकती, अगर मे, मेरा सपोर्ट चाहिए तो मैं तो अभी भी आ, कुछ बहुत सारे स्कूल हैं, स्कूल तो नहीं है, मतलब एक स्कूल है मेरे पास, उसमें बहुत सारी बच्चियां हैं, मैं उनको फ्री ऑफ कॉस्ट में ट्रेनिंग करवाती हूँ क्योंकि दे they can afford. तो मैं कहूंगी कि अगर मुझसे कोई कांटेक्ट करना चाहता है, ठीक है, आपके थ्रू या किसी के भी थ्रू, इस चैनल के थ्रू, क्योंकि इस चैनल ने मुझे बुलाया है और नो डाउटली इस चैनल ने भी मुझे सपोर्ट किया, तो मैं कहूंगी कि इस चैनल के थ्रू अगर मुझसे कोई कांटेक्ट करना चाहता है तो मैं उसको अपना मोस्ट welcome, मैं बहुत खुश होंगी कि मैं अगर किसी फीमेल को सेल्फ डिफेंस सिखा रही हूँ, उसको माशरे में रहने का तरीका सिखा रही हूँ, तो मैं कहूंगी कि मैं बहुत वो ऑनर फील करूंगी उसके लिए।
बिल्कुल, मोस्ट welcome, माशाल्लाह, गुड। ये बताइए कि आपका ये जो जर्नी गुजरा है इस स्पोर्ट्स की फील्ड के अंदर, दस साल का एक टाइम पीरियड है, इस जर्नी में कोई भी एक ऐसा वाकया जो हमेशा एक यादगार बन के रह गया हो?
आ, बाकी अब बहुत ज्यादा है। जब
कोई ऐसा स्पेशल जो सबसे सुपीरियर रहा हो और ना भूलने वाली कैफियत में चला गया हो?
जो मेरा पहला नेशनल का गोल्ड था, नेशनल लेवल पे भी मैं बात करती हूँ, इंटरनेशनल तो एक इवेंट अगर आपको इंटरनेशनल आप खेलने जाओ वो पाकिस्तान कलर वाली फीलिंग वो तो मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ।
हम्म।
जो मुझे पहला जो मेरा जो एक फील था ना, जब मैंने नेशनल में गोल्ड लिया था ना, और मैं जब विक्ट्री स्टैंड के फर्स्ट खड़ी हुई थी ना, तो वो जो एक एडिक्शन है ना, वो पहले मैं खेलती थी लड़ने के लिए, अब मैं खेलती हूँ अपनी उस उस जीत को, अपनी उस जीत को बरकरार भी रखने के लिए।
जी। जीतने के लिए, पाकिस्तान के लिए। That's great, good, माशाल्लाह। आप हमारे चैनल के लिए कोई message?
Thank you so much मुझे बुलाने के लिए। मतलब बहुत कोऑपरेटिव आप लोग हैं, आपके साथ मुझे बात करके सच में बहुत बहुत अच्छा फील हुआ, ऑनर फील हुआ, और thank you for supporting sport person.
Thank you so much, thank you, thank you so much. आपका हमारे प्रोग्राम में आने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, जैसा कि आज हमारे मेहमान से हमने बहुत सारी चीज़ें लर्न की, बहुत सारी चीज़ें सीखी, बहुत सारी टिप्स उनसे ली, उनके बारे में जाना और स्पोर्ट्स की फील्ड के अंदर उन एक के हम कैसे आ सकते हैं, हमारी फीमेल्स कैसे आ सकती हैं। आपने देखा कि माशाल्लाह यंग जनरेशन में से हमारे यंगेस्ट जो स्टार्स हैं वो इस फील्ड के अंदर कैसे है और इस वक्त माशाल्लाह एक इंटरनेशनल लेवल के ऊपर जाके जो गेम्स कर रहे हैं, इंटरनेशनल लेवल पर पाकिस्तान का नाम हमारा बुलंद कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट प्रोग्राम में एक नेक्स्ट स्टार से ज़रूर मुलाकात होगी। ज़िंदगी बखैर तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम। फ़ी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफिज़।